आज कल IPL के मैच चल रहे है देखते हो आप लोग मैच फिक्सिंग शब्द सुनाएं आपने सुनाएं जब बैमानी से एंपायर पर दबाव डाल कर प्लेयर को खरीद कर कैप्टन को दरा कर मैच जीता जाता है क्रिकिट में उसको मैच फिक्सिंग कहा जाता है हमारे सामने लोग सबाग चुनाओ है अंपायर किस ने चुने नरेंद्र मोदी ने हमारे टीम में से मैच शुरू होने से पहले दो खिलाडियों को अरेस्ट करके अंदर कर दिया नरेंद्र मोदी जी इस चुनाओ में मैच फिक्सिंग करने की कोशिश कर रहे हैं यह जो उनका 400 सीट का नारा है यह बिना इवी एम के बिना मैच फिक्सिंग के बिना सोशल मीडिया और प्रेस पर दबाव डाल कर खरीद कर यह 180 पार नहीं होने जा रहा है सब मिलाकर आप देखिए कॉंग्रेस पार्टी विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी है हमारे सारे के सारे बैंक अकाउंट बैंक अकाउंट बंद कर दिये गए है चुनाओ के बीच में देखिए सबसे बड़ी ओपोजिशन की पार्टी के सारे के सारे अकाउंट बंद कर दिये हमें कैमपेंच चलाना है हमें लोगों को प्रदेशों में भेजना है पोस्टर लगवाने है सारा का सारा जो हमारे रीसॉर्सिज है बैंक अकाउंट बंद कर दिये गए है तो ये कैसा चुनाओ हो रहा है नेताओं को धमकाए जाता है पैसे देकर सरकारों को गिराये जाता है नेताओं को जेल में डाला जाता है केजरिवाल जी को सच्चा ही है और ये मैच फिक्सिंग क्यूं हो रही है बाई और बेहनों इसका सिर्फ एक लक्ष है कि हिंदुस्तान का संविधान जिसने इस देश के गरीब लोगों को भविश्य दिया सपने देखने का हक दिया उस संविधान को हिंदुस्तान के गरीब जनता से के हाथ से छीनने के लिए ये मैच फिक्सिंग की जारी है और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जिस दिन ये संविधान खतम हो गया उस दिन ये हिंदुस्तान नहीं बचेगा इसको पुलीस से दमकी से नहीं चला जा सकता है ये जो संविधान है हिंदुस्तान की जंता की अवाज है हिंदुस्तान के दिल की धड़कन है इसको जिस दिन खतम कर दिया गया उस दिन यहाँ पे हिंदुस्तान नहीं बचेगा अलग-अलग स्टेट हो जाएंगे हिंदुस्तान नहीं बचेगा यही इनका लक्ष है यह सोचते हैं कि सम्विधान के बिना दमकाकर दराकर पुलीस सीबियाई एडी इनकंटैक्स डिपार्टमन के साथ देश चलाया जा सकता है ये सोचते है मीडिया के बिना देश चलाया जा सकता है आप मीडिया को खरीद सकते हो आप मीडिया को दबा सकते हो आप मीडिया के रिपोर्टर्स का मुँ बंद कर सकते हो मगर आप हिंदुस्तान की आवाज को नहीं दबा सकते हो इस आवाज को कोई नहीं दबा सकता दुनिया में कोई ताकत नहीं है जो इस आवाज को दबा सकती है बाईयों और बेनो बीजेपी के MP ने कहा कि जैसे ही हम चुनाव जीतेंगे मैच फिक्स करके 400 सीटे जीतेंगे वैसे ही हम सम्विधान को बदल देंगे सम्विधान को रद कर देंगे ये ऐसे ही नहीं बोला गया ये टेस्ट करने के लिए आईडिया टेस्ट करने के लिए बीजेपी के MP ने बोला है ये लड़ाई सम्विधान को बचाने की लड़ाई है जैसे अकिलेश जी ने कहा सम्विधान चला जाएगा गरीबों के हक चले जाएंगे आरक्षन चला जाएगा और जो आपका धन है गरीबों का धन है किसानों का धन है मजदूरों का धन है वो पाँच-छे लोगों के हाथ में चला जाएगा नोट बंदी की GST लागू किया मुझे बताईए GST से नोट बंदी से किस गरीब यक्ति को फाइदा हुआ किस छोटे दुकानदार को फाइदा हुआ किस किसान को फाइदा हुआ किस बेरोजगार युवा को फाइदा हुआ किसी को नहीं चालिस साल से सबसे ज़ादा बेरोजगारी हिंदूस्तान में आज है एक परसेंट लोगों के पास हिंदुस्तान का पूरा का पूरा धन 22 लोग है जितना धन उतने उनके हाथ में है उतना ही धन 70 करोड लोगों के हाथ में है ये सन्विदान को क्यों मिटाना चाहते है क्योंकि आपका धन जो है आपसे चीनना चाहते है मैंने जाती चंगर्णा की बात की किसानों के MSP के बात की युवाओं को रोज़गार देने की बात की ये ही देश के सामने सबसे बड़े मुद्दे है मगर एक बात याद रखिए अगर आप लोगों ने पूरे दम से वोट नहीं दिया तो इनकी मैच फिक्सिंग काम्याब हो जाएगी यह भुलिये मत और जिस दिन मैच फिक्सिंग काम्याब हो गई उस दिन आपका सम्विधान हमारा सम्विधान खतम हो जाएगा जिस दिन सम्विधान खतम हो गया उस दिन हिंदुस्तान के दिल पर एक बहुत बड़ी चोट लगेगी तो यह जो चुनाओ है यह चुनाओ कोई मामुली चुनाओ नहीं है यह चुनाओ हिंदुस्तान को बचाने का सम्विधान को बचाने का और जो गरीबों का हक है किसानों का हक है पिछड़े वर्गों का दलितों का आदिवासियों का गरीब जेनरल कास के लोगों का हक है उसको बचाने का हक है उसको बचाने का चुनाओ है यह बात आप याद रखिए क्योंकि अगर यह चुनाओ जहां मैच फिक्सिंग की जा रही है वो पूरे देश को दिख रहा है बीजेपी के लोग कह रहे है कल मेंसे वियक्ति मिलने आया मुझे कहता है मैं ट्रेन से आया मेरे साथ बीजेपी के कार्यकरता बैठे थे उन्होंने कहा कि कुछ ना कुछ गणबड है यह सचाई है एलेक्शन कमिशन के लोगों को नरेंद्र मोदीजी ने बठाया दो नेताओं को दो चीफ मिनिस्टरों को जेल में डाला चुनाओ से कुछी महीने पहले अगर डालना था तो छे महीने बाद डाल देते छे महीने पहले डाल देते नई चुनाओ से दो तीन महीने पहले दो चीफ मिनिस्टर को डालना था आपने हमारे बैंक अकाउंट बंद किये बैंक अकाउंट बंद करने थे छे महीने पहले करते एक साल पहले करते छे महीने बाद करते कोई फरक नहीं पड़ता आप चाहते हो कि विपक्ष चुनाओं ना लड़ पाए और इसलिए आपने कॉंग्रेस पार्टी के बैंक अकाउंट रद किये आपने एलेक्शन कमिशन में अपने लोग बैठाए आप जुडिशिरी पे दबाव डाल रहे हो क्योंकि आप चाहते हो कि मैच फिक्स हो समविधान रद किया जाए और आप सत्ता में रहो मगर भाई और बेहनो मैं सच बोलता हूं और मेरी बात आप अच्छी तरह सुन लो अगर हिंदुस्तान में मैच फिक्सिंग का चुनाओ बीजेपी जीते और उसके बाद समविधान को उन्होंने बदला तो इस पूरे देश में आग लगने जा रही है जो मैंने का याद रखो ये देश नहीं बचेगा ये चुनाओ ये चुनाओ वोट वाला चुनाओ नहीं है ये चुनाओ हिंदुस्तान को बचाने वाला चुनाओ है समविधान की रक्षा वाला चुनाओ है दन्यवाद जैहिद झाला चुनाओच है